तो Martial Universe सीजन थ्री के एंड में हमने ये देखा था कि lin Dong को एक सीट मिल जाती है फाइनली कि यहाँ पर ये भी मैनिफेस्टेशन आर्ट को हासिल कर सकता है। और जब ये काफ़ी अंदर जा चुका रहता है इस नए डोमेन में, तो यहाँ पर इसकी मुलाकात एक लड़की से होती है जिसे कि कुछ बीस्ट वगैरह दौड़ा रहे होते हैं। और जब lin Dong इस लड़की को बचाता है तो यहाँ पर इस लड़की के जो एंसेस्टर होंगे यानी कि मास्टर, वो प्रकट होते हैं और इससे कहते हैं कि तुम इसे अंदर लेके जा सकती हो। और ये लड़की lin Dong को जहाँ पर क्रिएशन मार्शल आर्ट्स रखे हुए रहते हैं ये वहाँ पर लेकर आती है। और जो भी यहाँ पर पिलर्स दिख रहे थे ये हर एक प्रकार के मार्शल आर्ट ही थे। इधर ये सभी लोग पिलर्स पे बैठे होते हैं और लोग यही डिस्कस कर रहे होते हैं कि क्रिएशन मार्शल आर्ट ये इनमें से कौन सीख पाएगा। लोगों का मेन मानना यही था कि लिन लांगटियान ये पहले सीख सकता है, यानी यहाँ से वही इस क्रिएशन मार्शल आर्ट को हासिल कर सकता है। आगे बढ़ने से पहले जिन्हें भी इसका पूरा novel देखना है वो मेरे पहले चैनल यानी कि analchemist पे जाके season 4 से पूरा आगे तक का novel मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, तो वो देख सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अब यहाँ पर एक के बाद एक करके ये जो लोग पिलर्स में बैठे हुए थे ये जागने लगते हैं। इवन वांग यान जैसा बंदा भी ग्रेड 9 का ही मार्शल आर्ट हासिल कर पाता है। और बस पिलर पर अब दो ही लोग बचते हैं, एक तो अपना lin Dong और दूसरा लिन लांगटियान। और गाइज अगर आपको कंफ्यूजन हो तो यहाँ पर वैसे इन लोगों ने क्रिएशन मार्शल आर्ट बोला है, पर इसे हम मैनिफेस्टेशन मार्शल आर्ट भी कहते हैं, novel में मैंने जितना पढ़ा है। इस दौरान लिन लांगटियान इसकी ऑरा काफ़ी तेजी से मैनिफेस्ट होती है और एक फिनिक्स के फॉर्म में हमें दिखाई देती है। ऑरा की वजह से यहाँ पर जो भी लोग खड़े थे इन्हें पीछे हटना पड़ता है। और लांगटियान फाइनली एक मैनिफेस्टेशन यानी कि क्रिएशन लेवल का मार्शल आर्ट हासिल कर लेता है। अब जब इस दौरान लांगटियान को इसके लिन क्लैन वाले कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे थे, तभी यहाँ पर lin Dong की ऑरा भी काफ़ी तेजी से स्प्रेड होने लगती है और सभी की नज़रें इस पे पड़ती हैं। और लांगटियान भी ये सब देख के हैरान था क्योंकि इस समय lin Dong की जो ऑरा थी इसमें एक ब्रेक थ्रू हुआ था और फाइनली अपना lin Dong की क्रिएशन रियल में पहुंच चुका था। अब इसका स्पिरिट जो अंदर में था यहाँ पर इस लड़की को और ग्रैंडपा मार्टिन को दिखाया जाता है जो कि काफ़ी खुश थे। और ये लड़की lin Dong को बोलती है कि मेरे सेक्ट का जो इनहेरिटेंस है तुम हासिल कर सकते हो। lin Dong यहाँ पर ये जो पांचों पिलर्स की ऑरा थी इन्हें शायद अब समझने लगा था और स्पेस में एक अलग ही हलचल होती है। बाहर में लोग हैरान थे क्योंकि ये जो घटना घट रही थी ये पूरे स्पेस को हिला के रख देती है, ये कोई नॉर्मल घटना नहीं थी। और स्पेस में से एक क्रैक होकर के एक काफी बड़ा सा हाथ बाहर आता है। लोग अवाक थे। इधर lin Dong की जो ऑरा थी वो लाइटनिंग से तो हमेशा चमकते ही रहती है। और इवन जो लिन क्लैन के एक एल्डर आए हुए थे ये भी हैरान थे कि इस प्रकार का मार्शल आर्ट एक अलग ही पावर था इसमें।
और लांगटियान को देखा जा सकता था इस समय थोड़ा सा जेलस तो फील करता ही है। अब लोग यहाँ पर डिस्कशन ये करते हैं कि दोनों को क्रिएशन मार्शल आर्ट मिला है तो किसका स्ट्रांग होगा, पर लोगों का ज़्यादातर मानना था कि लिन लांगटियान का। इस दौरान लिन क्लैन के जो एल्डर थे सुजुकी और ये लड़की लिन केयर, इसकी काफ़ी तारीफ करते हैं कि चलो तुम भी एक ब्रांच फैमिली के बंदे हो, बट ये हमारे लिन फैमिली के लिए काफ़ी अच्छी बात है कि यान डायनेस्टी में हम धीरे धीरे स्ट्रेंथ हमारा बढ़ते जा रहा है। ग्रैंडपा मार्टिन इस दौरान कुछ तो सेंस करते हैं लिन लांगटियान की बॉडी में, पर ये फिलहाल श्योर नहीं थे, इसलिए लिंग डोंग को बताते नहीं है। अब यहाँ पर एल्डर लिन मू लांगटियान को कुछ अनाउंस करने के लिए कहते हैं। लांगटियान अनाउंस करता है यहाँ पर जो बाकी लोग थे कि आप लोग ऐसे तो नहीं आए हो बस, और ये बताता है कि ये जो मोनूमेंट है इसके नीचे में किसी एंशिएंट सेक्ट का अंडरग्राउंड है और ये कुछ छिपाता भी नहीं है कि ट्रेजर्स उसी को मिलेंगे जो जितना काबिल होगा, लेकिन नीचे में बहुत सारे गार्जियन बीस्ट भी मिल सकते हैं। और ये बोलता है क्योंकि चार मेजर क्लैंस हैं, इनके अलावा वांग क्लैन और भी दो हैं, तो हम तो फाइट करेंगे, पर आप लोग अगर साथ दोगे तो कुछ कर सकते हैं, उसके पास ट्रेजर बांट सकते हैं। और यहाँ पर जो डेमन सेक्ट की प्रिंसेस थी वो तो मान जाती है कि हम तैयार हैं, और यून कू जोंग जो कि बहुत समय पहले lin Dong के पीछे था ये भी मान जाता है। और इधर ग्रैंडपा मार्टिन lin Dong को सावधान करते हैं क्योंकि दोनों फील कर सकते थे कि अंडरग्राउंड पैलेस में कोई तो पावरफुल क्रिएचर है। अभी जो चारों मेजर क्लैन के ये जो चार बंदे थे ये आगे आते हैं और अपने अपने पावरफुल अटैक्स को यूज करके इस फॉर्मेशन को तोड़ने लगते हैं और पलक झपकते ये जो बैरियर था इसे ये तोड़ देते हैं और नीचे में हमें एक अंडरग्राउंड दिखाई देता है। अब अलग अलग सेक्ट के लोग यहाँ पर एंटर करने लगते हैं और lin Dong इन्हें ध्यान से देख रहा था। इस दौरान ग्रैंडपा मार्टिन के कहने पर ये xaio yan को बुलाता है। अब xaio yan इसके टाइगर का नाम है और ये यहाँ से निकलने लगता है। इस दौरान ये जो बाकी टीम्स थी ये अंडरग्राउंड के काफी करीब पहुंच चुकी थी। अंडरग्राउंड में एक सेंसेशन होता है, हालांकि लावा जैसे दिख तो रहा था, पर यहाँ से एक पावरफुल बीस्ट बाहर निकलता है और यही था ये गार्जियन बीस्ट। इस दौरान चारों मेजर क्लैंस के लोग थोड़ा पीछे हटते हैं और सभी को मोटिवेट करते हैं कि एक साथ अटैक करो। अब ये चारों मिलके कितना भी अटैक करते हैं, ये गार्जियन बीस्ट इतना पावरफुल था कि इनके अटैक्स को आराम से नलीफाई कर दे रहा था। अब ऐसा देख करके लांगटियान सभी को थोड़ा पीछे हटने को कहता है और अपने एक powerful attack four elephant transformation ये यहाँ पे यूज करता है और बीस्ट को मानो एक बैरियर में ये ट्रैप करने को देखता है। चारों बीस्ट यानी जो फोर एलिफेंट ट्रांसफॉर्मेशन टेक्निक था, चार एक तरह से बैरियर बना लेते हैं और अपने अपने पावरफुल स्पिरिट अटैक इस बीस्ट पे करने लगते हैं। इधर lin Dong को दिखाया जाता है जो कि काफी दूर आ चुका था, पर जैसे ही अटैक्स होता है इसके फ्लक्चुएशन को ये भी फील कर सकता था। इधर फाइनली गार्जियन बीस्ट नीचे जमीन पे आके धराशायी हो जाता है और लोगों को लगता तो यही है कि शायद ये मारा जा चुका है, पर इस दौरान ये बीस्ट उठता है और यहाँ से भाग जाता है। हालांकि लोग इसका पीछा करना चाहते थे, पर लांगटियान ये सीधा बोलता है भाई हमारा मेन फोकस तो ट्रेजर है, और ये चारों इस अंडरवर्ल्ड में यानी अंडरग्राउंड में एंटर कर जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ ग्रैंडपा मार्टिन lin Dong को उस गार्जियन बीस्ट का पीछा करने को कहते हैं क्योंकि इनके दिमाग में कुछ और चल रहा था।
और ग्रैंडपा मार्टिन बताते हैं कि शायद ये जो बीस्ट था वो ड्रैगन तो नहीं है, पर उसके बॉडी में ड्रैगन का ब्लड है। और ये जानते थे अगर इसके स्पिरिट को डिवोर कर गए, अभी तो ये स्पिरिचुअल फॉर्म में है और पूरी तरह से इनकी और अभी रिकवर भी नहीं हुई है, पर इसमें ये काफ़ी फायदा कर सकता था। अब ये लोग इस दौरान गार्जियन बीस्ट का पीछा करते हैं, हालांकि वो पहले से इंजर्ड था तो काफ़ी दूर आकर के जमीन पे पड़ जाता है। इस दौरान ग्रैंडपा मार्टिन इस टाइगर को थोड़ा डांटते भी हैं, हमेशा से ये वैसे भी ऐसे बेवकूफ़ी मानते हैं। ग्रैंडपा मार्टिन वैसे तो आगे जाना चाहते थे, पर lin Dong का ये मानना था कि जब चारों मेजर क्लैन वाले इसे मार नहीं पाए, ये अभी भी सीरियसली इंजर्ड है, पर हमें सावधान रहना चाहिए। lin Dong यहाँ पर दिमाग लगाता है और इसके पास वो जो पपेट था इसे ये पहले भेजता है। और ये गार्जियन बीस्ट ये भी काफ़ी होशियार था, पपेट के आते ही एक अटैक करता है और अटैक करते करते ये यहाँ से भागने लगता है। इधर lin Dong पीछे से आता है और अपना जो डेमन सप्रेसिंग पाम था इससे ये इस बीस्ट पे अटैक कर देता है। साथ में ग्रैंडपा मार्टिन और अपना xaio yan ये दोनों भी साथ देते हैं। और ग्रैंडपा मार्टिन का वैसे भी मेन मकसद यही था, तो पीछे से पपेट और आगे से अपना xaio yan दोनों अटैक करते हैं। फाइनली तीनों अपने मिले जुले प्रयास थे इस बीस्ट को मार गिराते हैं और ग्रैंडपा मार्टिन ये काफी खुश थे कि चलो फाइनली ये बीस्ट मेरा हुआ। पर अपना xaio yan ये मानने वाला कहाँ था, पहले ही जाकर के इस बीस्ट को डिवोर करने लगता है। ग्रैंडपा मार्टिन को तो गुस्सा आ रहा था, वहीं दूसरी तरफ lin Dong अंडरग्राउंड की तरफ देखता है जहां से एक पिलर लाइट सीधा स्पेस को चीरते हुए ऊपर की तरफ बढ़ती है और स्टोरी यहीं समाप्त हो जाती है। तो मिलते हैं फिर एक नए Video के साथ। और गाइस जिन्हें भी ये novel पूरा देखना तो मेरे पहले चैनल पे जाके देख सकते हो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। मिलते हैं फिर कल, I mean शाम में, वांगलिंग की novel के साथ।